आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, उस मॉडल का नाम बताइए जो परमाणु के स्थायित्व तथा हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम की संतोषजनक व्याख्या करता है। ठीक है, तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं दोस्तों। तो बोर का परमाणु मॉडल जो था दोस्तों, वो क्या करता है, परमाणु के स्थायित्व और हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम की संतोषजनक व्याख्या करता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों बोर ने बताया कि इलेक्ट्रॉन जो है परमाणु के चारों ओर जो है स्थायी कक्षाओं में घूमते हैं। ठीक है, स्थायी कक्षाओं का मतलब है जब भी इलेक्ट्रॉन परमाणु के चारों ओर इन कक्षाओं में घूमते हैं तो किसी भी प्रकार के विकिरण या ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करते हैं। अब जब ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं होगा इलेक्ट्रॉन से गति करते समय, ठीक है, परमाणु के नाभिक के चारों ओर जब घूमते हुए इलेक्ट्रॉन से ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं होगा, तब क्या होगा दोस्तों, परमाणु का स्थायित्व बना रहेगा। ठीक है, इलेक्ट्रॉन हम जो है सदैव गति करता रहेगा। और ये जो कक्षाएं हैं जिसमें कि इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, इसको उन्होंने क्या कहा था दोस्तों, स्थायी कक्षाएं का स्थायी कक्षाएं कहा था। ठीक है, तो कौन सा मॉडल है जो कि स्थायित्व की व्याख्या करता है परमाणु के, बोर का परमाणु मॉडल। यहाँ पे दोस्तों मैं लिख रहा हूँ बोर का परमाणु परमाणु मॉडल मॉडल बोर का परमाणु मॉडल परमाणु के स्थायित्व परमाणु के स्थायित्व स्थायित्व तथा तथा हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम की हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम की के स्पेक्ट्रम स्पेक्ट्रम की संतोषजनक व्याख्या करता है। संतोषजनक व्याख्या व्याख्या करता है। ठीक है, यही दोस्तों हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।